उत्तर प्रदेश के Agra से एक हैरान कर देने वाली खबर सामने आई है। बता दें, कैश कलेक्शन करने वाली कंपनी का एक कर्मचारी 136 करोड़ रुपए लेकर फरार हो गया। हैरानी की बात तो ये है कि शातिर ने सुरक्षा कर्मियों समेत पांच लोगों को एक साथ चकमा दिया था। बता दें, बॉक्स से कैश को वह बोरे में भरकर बाइक से फरार हुआ है। पुलिस सूत्रों का कहना है कि उसने कैश ले जाने की योजना पहले से ही बना ली थी, तभी उसने अपनी बाइक को बैंक की पार्किंग में खड़ी की थी। जैसे ही कंपनी के सुरक्षाकर्मी बैंक से निकले, वह कैश को बोरे में भरकर बाइक से निकल गया। वहीं आपको बता दें, शातिर को पकड़ने के लिए पुलिस की आठ टीमें लगाई गई हैं। ब्रिक्स इंडिया कंपनी लिमिटेड का कर्मचारी विवेक कुमार मंगलवार दोपहर को एक करोड़ छत्तीस लाख रुपए का कैश जमा करने के लिए साई की तकिया बैंक ऑफ बड़ौदा आया था। बता दें, विवेक कुमार सदर क्षेत्र के सुल्तानपुरा का निवासी है। विवेक कैश बॉक्स में भरकर लाया था और उसके साथ चालक राजीव, बैंक कर्मचारी बॉबी यादव समेत अन्य दो सुरक्षाकर्मी मौजूद थे। गाड़ी से बॉक्स लेकर वह बैंक के भीतर गया। बॉक्स रखकर कंपनी के कर्मचारी बाहर आ गए। काफी देर तक वह बैंक से बाहर नहीं आया तो कंपनी के कर्मचारी गाड़ी लेकर वहां से लौट गए। इसके बाद विवेक ने बॉक्स से कैश निकालकर एक प्लास्टिक के बोरे में भरा और अपनी बाइक से फरार हो गया। शाम तक जब विवेक नहीं लौटा और कोई सूचना नहीं मिली तो कंपनी के मैनेजर ने विवेक को फोन किया, लेकिन उसका फोन बंद जा रहा था। इसके बाद मैनेजर शिशुपाल यादव ने थाना रकाबगंज में एफआईआर दर्ज कराई। थाना रकाबगंज के प्रभारी निरीक्षक प्रदीप कुमार ने बताया कि सीसीटीवी फुटेज चेक किए जा रहे हैं। आरोपी किस ओर भागा है, सभी रास्ते पर लगे कैमरों की जांच की जा रही है। आरोपी की मां और दो बहनों से पूछताछ की जा रही है। बता दें, सर्च ऑपरेशन के लिए पुलिस की आठ टीमें लगाई गई हैं। उन्होंने कहा कि जल्द ही आरोपी को पकड़ लिया जाएगा। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।